मित्रो हमारे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है तो आज हम बताएंगे ये जो सामने कटा हुआ है ये 87 सरणशिरी है आगे मैं इसका फोटू भी इस पे लगा दूँगा जिससे आपको उसकी पहजान हो जाए तो उससे पहले आप हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइ करें और बैल आइकोन का बटन दबाए जिससे हमारे सभी नोटिफिकेशन आप तक मिलते रहे इस यूटूब चैनल के माधधम से हम आपको अपने द्वारा अनुभूत नुकसे जो आपको किसी गरंद में नहीं मिलेंगे जो गुरू के द्वारा में प्राप्त हुए है व दवा सुराइसिस में है जिसका इलाज अलोपैत में नहीं है जब तक आप अलोपैत दवा खाते हो तब तक कुछ आराम रहता है छोड़ते ही दुबारा सुराइसिस अपना वही रूप ले लेता है तो इसके लिए आप हम इसको बनाने का तरीका आपको बता रहे है पहले इसको ऐसे टुकुडों में काट ले, उसके बाद माम जिस्ते से इसको कूटे, जैसे कि मैंने कूट रखा है इसमें, ये देखो, इसको कूट के इसका रस निकाल ले, रस ये देखिए, इसका ये रस है, और इसका फिर हमें घंसत्व बनाना है, गंसत्व आप इसको धीमी आँच पर, गैस पर या चूले पर चड़ा दे, और बरतम लोहे का ही हो, अन्य किसी शीज़ का नहीं हो, उसमें आप इसका गंसत्व निकाले, बहुत ही धीमी आँच पर इसको बनाना है, तेज आँच नहीं होने पाए, और इसमें आप 5 लिटर मे 10-15 ग्राम असुद गंदक का पाउडर ले और चुटकी से बीच बीच में धिरे धिरे डालते रहे जब ये गोली बनाने लाइक हो जाए इसको उतार ले चूले से और इसकी गोलिया बना ले तो ये 87 गंसत्व आपका तयार हो जाएगा मैनत बहुत जादा है इसमें लेकिन काम भी इसका ऐसा ही है ये सुराइसिस को 6 महिने की दवा जड़ से खतम कर देती है आराम एक से दो महिने में ही आना सुरू हो जाता है मरीज को खुजली जल्दी ही बंद हो जाती है एक महिने के अंदर और निशान भी थोड़े काले पढ़ने सुरू जाते है एक से दो महिने के अंदर ही लेकिन इसको इसकी जो गोली बनेगी वे 6 महिने कम से कम ले समूल जड़ से नेश्ट हो जाती है सुराइसिस इस योग से तो धन्यवाद मित्रो हम अभी इसको बनाएंगे सा घंसत निकालेंगे और आगे आने वाली वीडियो पाने के लिए बैल आइकोन का बटन जरूर दबाए धन्यवाद ये 87 का जो घंसत है वो तियार हो रहा है और इस पे देखो आच का साइज ये है ये सुराइस इसमें काम आता है